हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी बजाज फाइनेंस के कस्टमर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को ये शो करने वाला हूँ कि कैसे आप अपने लोन डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं, उसे Download कर सकते हैं। जैसे कि आपका हो गया स्टेटमेंट, आपका NOC जो होता है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, या Repayment से रिलेटेड कोई भी अगर आप डॉक्यूमेंट देखना चाहते हैं तो अपने लोन के डॉक्यूमेंट्स को आप कैसे देखेंगे, कैसे Download करेंगे, उसका तरीका अभी मैं आप सभी लोगों को लाइव शो करने वाला हूं, इसलिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी लोगों को यहाँ पे ध्यान देना है दोस्तों, मैं अपना मोबाइल का स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पे आप सभी लोगों को ध्यान देना है। आप सभी लोगों को Bajaj Finserv का ऐप ओपन कर लेना है। अगर अभी तक Download नहीं किया आपने तो नीचे आप सभी लोगों को डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक दे देता हूं, इस ऐप का Download कर लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जब आप बजाज फाइनेंस का ऐप आप ओपन करेंगे दोस्तों तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। हो सकता है आपको अपडेट करने के लिए कहा जा रहा है तो नॉर्मली अपडेट कर लीजिएगा। कभी-कभी होता है कि नया लेटेस्ट वर्जन आप अपडेट नहीं करते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट पे क्लिक करके आपको इसे अपडेट कर लेना है। जब ये अपडेट हो जाएगा दोस्तों तो आपको सिंपली आपको यहाँ पे इसे ओपन पे क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है दोस्तों। जब ये ओपन हो जाएगा दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे आप सभी लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपका जो लोन डॉक्यूमेंट है उसको देखने के लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कॉर्नर पे, लेफ्ट साइड में कॉर्नर पे दोस्तों थ्री लाइन है, इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन का एक अलग से टैब दिया जाता है, ऑप्शन दिया जाता है। आप सभी लोगों को यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन पे सेलेक्ट करना है, फिर डॉक्यूमेंट सेंटर पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं जो भी लोन आपके Bajaj Finserv में होगा दोस्तों वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं मेरा यहाँ पे दो लोन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दो लोन यहाँ पे है दोस्तों, वीवो फोन का एक सीपीपी का है। तो वीवो फोन का जो है दोस्तों उसका हम सेलेक्ट यहाँ पे कर लेते हैं। जो भी लोन का आप डॉक्यूमेंट देखना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं loan term statement sheet, invoice, audit trail sheet, statement of account, no dues certificate यानी कि NOC, ठीक है, नो ड्यूज सर्टिफिकेट को ही नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी कहा जाता है। देख सकते हैं दोस्तों इनवॉइस पे आपको क्लिक करना है, इनवॉइस आप देख सकते हैं यानी कि आपका इनवॉइस दिख जाएगा। अगर आप स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो स्टेटमेंट वगैरह दिख जाएगा। अगर नो ड्यूज सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो देख सकते हैं no dues certificate Bajaj Finserv की तरफ से आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसे आप यहाँ से Download और शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी अभी जो मैंने आप सभी लोगों को तरीका बताया है इसी का इस्तेमाल करके आप अपने Bajaj Finserv के ऐप में आप अपने लोन डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे Repayment शेड्यूल का भी ऑप्शन आता है, बहुत सारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं, उसे Download वगैरह भी कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी अभी आप सभी लोगों को मैंने दिखा दिया है कि कैसे आप Bajaj Finserv के ऐप में अपना लोन डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं, उसे Download कर सकते हैं दोस्तों। I hope आज का ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आप बजाज फाइनेंस के रिगार्डिंग और भी वीडियोज देखना चाहते हैं तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा। बहुत सारी वीडियोज मैं आप सभी लोगों को देता रहता हूं Bajaj Finserv के रिगार्डिंग, तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.